वेल स्टूडेंट, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Delhi Polytechnic 2023 के फॉर्म को एडिट करने के बारे में। तो फाइनली स्टूडेंट, आज की जो हमारी वीडियो का टॉपिक है इसके अंदर हम बात करेंगे कि अगर आपने एप्लीकेशन फॉर्म में कोई भी मिस्टेक कर रखा है तो आप अपने एप्लीकेशन फॉर्म को कैसे एडिट करवा सकते हैं, इसके बारे में आपको पूरी इन्फॉर्मेशन देंगे। तो फाइनली स्टूडेंट, उसके लिए सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको अपनी ऑफिशियल वेबसाइट ओपन करनी है और आपको एक प्रॉपर मेल करना है डीएसयू वालों को। क्योंकि एक चीज़ मैं आपको इन्फॉर्मेशन दे देता हूँ कि आपका जो डीएसयू का पहले वाला मेल था ना, वो मेल अब चेंज हो चुका है। इन्होंने अपनी साइट पर नया मेल दे रखा है, तो उसी पे आपको मेल करना होगा। क्योंकि एक स्टूडेंट ने क्या किया था, मेल किया था, उनके फॉर्म में कुछ प्रॉब्लम थी, मतलब जो भी उन्होंने एप्लीकेशन फॉर्म फिलअप किया था ना, उसके अंदर उनको कुछ एडिट करवाना था। तो उन्होंने क्या किया, मेल लिखा उन, उनको, और मेल प्रॉपर तरीके से आपको लिखना है, ठीक है। मेल में अपनी प्रॉब्लम को बताना है, क्या इशू है आपका। जैसे मान लीजिए आपके फादर नेम में आपने मिस्टेक करा था फॉर्म फिल करते टाइम, तो आप लिखेंगे कि आपका जो एप्लीकेशन फॉर्म है उसके अंदर फादर नेम में आपने गलती करी है और आपका आपने क्या गलती करी है, क्या नाम लिख दिया है आपने, और आपको क्या नाम करवाना है उसको बिल्कुल सही तरीके से बताएंगे। और साथ में नीचे की तरफ है ना, नेक्स्ट वाली लाइन में आप क्या करेंगे, जैसे आपने अपनी प्रॉब्लम बता दी तो उसके बाद नेक्स्ट वाली लाइन में आपको अपना एप्लीकेशन नंबर, जो भी आपका एप्लीकेशन नंबर होगा वो लिखना होगा, फ़ोन नंबर लिखना होगा ताकि वो आपको कनेक्ट कर सके, जिस पे कॉल लग सके, और आपको ईमेल आईडी और साथ में अपना पासवर्ड लिखना होगा ताकि अगर वो लॉगिन करना भी चाहे तो लॉगिन अपनी तरफ से कर लें। तो ये पूरी इन्फॉर्मेशन आपको वहाँ पर फिलअप करनी होगी, तभी जाकर वो आपका क्या करेंगे, एडिट करेंगे, ठीक है। तो आप इस चीज़ को ध्यान रखिए। तो आप सभी से रिक्वेस्ट है, मैं आपको मेल बताता हूँ कहाँ से आपको मेल करना है, किस पे आपको मेल करना होगा, इसको पूरी इन्फॉर्मेशन हम देते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले स्टूडेंट ये ऑफिशियल वेबसाइट है, यहाँ पे एडमिशन वाले पोर्टल पे हम जाते हैं। जैसे स्टूडेंट आप एडमिशन वाले पोर्टल पे जाओगे तो इस तरीके से आपका ये ओपन होगा, ठीक है। ओपन होने के बाद आपको यहाँ पे नीचे की तरफ आना है। नीचे की तरफ आने के बाद यहाँ पे और नीचे की तरफ आप जाएंगे, ठीक है। यहाँ पे एक इन्फॉर्मेशन होगी, देखिए मैं आपको दिखाता हूँ। और नीचे की तरफ हम आते हैं। अब यहाँ पे देखिएगा, ये है आपका एप्लीकेशन नंबर, ये दिख रहा है आप, दिख रहा है आपको, यहाँ पर है, ये आपका है, सॉरी एप्लीकेशन नंबर कह रहा हूँ मैं, ये है आपका ईमेल, ईमेल है आपका, है ना, इस पर आपको मेल करना है। तो ये आपकी ईमेल आईडी है, देख सकते हो यहाँ पे एडमिशंस इस तरीके से है ना, at the rate D S U dot A C dot in, इसके ऊपर आपको मेल करना है, ठीक है। आपको इसके ऊपर उन्हें मेल कर देना है, प्रॉपर अच्छे तरीके से मेल करिएगा और उसी मेल से मेल करिएगा जिस जो आपने एप्लीकेशन फॉर्म में फिलअप कर रखा होगा। तो फाइनली कुछ टाइम बाद क्या कर देंगे, उसको एडिट कर देंगे आपका, ठीक है। अगर एडिट होना हो जाएगा तो हो जाएगा, क्योंकि एक स्टूडेंट का इसी तरीके से एडिट हुआ है, कुछ स्टूडेंट का मतलब एडिट हो चुका है। आप चाहें तो इस तरीके से अपने फॉर्म को एडिट करवा सकते हैं। तो छोटी सी इन्फॉर्मेशन स्टूडेंट आपके लिए थी, लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर एडिट इस, इस तरीके से किसी का हो जाए तो बहुत अच्छा है, ठीक है, क्योंकि बार बार परेशान होने की जरूरत नहीं है। तो आप इस तरीके से अपने फॉर्म को एडिट वगैरह करा सकते हैं। और अगर किसी और को कोई और हेल्प चाहिए तो मैं एक नंबर देता हूँ, आप उसके ऊपर हमें कॉल कर, कर सकते हैं। और इसी के साथ स्टूडेंट इस वीडियो को हम यहीं पे समाप्त करते हैं। जब भी आपका काउंसलिंग स्टार्ट होगा तो आपको हम पूरा श्योरिटी देंगे कि हम आपकी काउंसलिंग प्रोसेस में आपको कॉलेज कोई ना कोई दिलाई देंगे, अगर आप दिल्ली कैंडिडेट है तो। तो अभी इस वीडियो को हम यहीं पर ख़त्म करते हैं।